तो भोजन वच्चे ओच्छामा ओच्छू पाँच थी छ कल्लाक नू अंतर होगू जोईए जीववानी आदर शरीत एचे के मारा जीवनमा उंगज ना होए पड़ हमणा ते शक्या ना थी अने हजी शरीर मा थोड़ी जड़ता चे एटले ते ओचामा ओची उंगले चे बाकीना समाई मा ते आराममा रहे चे तमे दैनिक धोरणे हुफळा पाणी मा थोड़ा मधनू सेवन करो अने तमे जोशो के धीमे धीमे लाल रक्त कणोनू प्र जारे खौराक नी वातावे त्यारे सउती महतवणी बाबातोवानी एक के जेना विशे तमारे जागरुक रहवुझ जोए ते एचे के अमुक दिवसे जारे तमे अमुक प्रकारणो खोराक खाता हो त्यारे तमारे जागरुक पने नोधोँ जोईह के ते किटलूं जडब जो खोराक तमारा जठर माथी त्रोण कल्लाक ना समय मा बहार निकडी जाए तो तेनों अर्थ छे के तमें एवू कई खाई रहा जो जे तमारी सिस्टम असर कारकरी ते संभड़ी शके छे ते कदाच अश्रेश्ट खोराक ना होए फड़ तमारी सिस्टम तेने संभड़ी शके छे अने एक भोजन अने पचीना भोजन वच्चे जो तमें पाँच थी शक अल्लाक नों स्पष्ट अंतर बनावो अने वच्चे वच्चे जो कई बीजू पेट मा नथी नागता तो तमें जोशो सिस्टम मां कोश्रिय स्थर पर सफाई थाशे तंदूरस्त जीवेन माटे आ कोश्र ना स्थर नी सफाई खुब जगत्य नीचे तो भोजन वच्चे ओच्चा मा ओच्चू पाँच थी शक अल्लाक नों अंतर हो वज जोईए जो तमें 30 वर्ष्टी उपर नी उमर ना हो तो दिवसमां बे वार दिवसमां बे व्यवस्थित भोजन पूरतूँ छे एक सवारे औने एक सांजे सांजना भोजन पची तमें सुवा जाओते पहला ओचा मा ओचूँ त्रोण कल लाक नों अंतर हो जोईए अने त्यारे जो अमुक मातरा मां शारेरिक प्रवूरती होई चरूरी नथी के बहु भारे के परिश्रमी प्रवूरती होई बस सामान्य चालवूं के कदाचन रुत्य के एना जेवू कें तमारा माटे एवूं के एक बनावो जेना थी दरेक सांजना बोजन पची लगबग ओचाम ओची 20-30 मिनिट थोड़िक शारेरिक प्रवरुत्ती रहे जो तमें आम करशो तो मोटा भागे तमारी सिस्टम स्वस्थ रहे शे एनीमिया एटले ए एक स्तर जेना पर लोहिये तेनू लोहतत्व गुमावी दिदू छे एटले के तमें तमारू लोखंड गुमावी दिदू छे ठीक छे, तमें शरीर नी शक्ती गुमावी दी दी छे, तमें थाकेला अनुगोशो, बस कोईच कारण वगर थाकेला, किमके एक वार जारे जरूरी लोह तत्व नथी होतु, त्यारे शरीर मां ओक्सिजन नू वहन करवानी तमारी क्षमता ओची होई छे तेनों मतलब के तमारू शरीर, तमारू रदय, तमारू मगज, बधू एक नीचा स्तर पर काम करशे, किमके तमारी पासे पूर्तो अक्सिजन न थी तती लोहीमा ओक्सिजन नू स्तर वधार्वू, ए महत्वनी बाबतो वानी एक शे, करण के शरीर किटलू तंदू रस्त छे, किटली सरल ताथी ते पोतानू नवीनी करण करे शे, ते लोहीनी अंदर ओक्सिजन ना उंचा स्तर पर आधार राखे शे अने ते एक शमता घटी ये शे, खास करीने महिला ओए आंगे सावचेत रहू जोईए, किमके जयवीक प्रक्रियाने कारने तेमनू हिमोग लोबीन नू प्रमाण घटी शके शे, लोहीमा ओक्सिजन वहन करवानी तेमने एक शमता नीचे आविज जे शे, जी तेमने बिन जरूरी रिते ठक्वी नाक्षे, जेना लिते तेओ बुद्धी शाड़ी न होई एवू लाक्षे, अने हा, जो लाल रक्त कणोनू प्रमाण नीचे जाए, तो तमें मूर्ख होवानू अनुअनुबवव छो, किमके मगज मा पूर्दो अक्सिजन नाथी होतो, अने तेने जे रिते काम करवानी जरूर छे, ते रिते काम करतू नाथी, शरीर अने मगज बनने, तो आनी कालची लेवा माटे एक सरण वस्तू ए छे, कि तमें दर्रोज हूँ फाड़ा प्राणी मा थोड़ू मत पीवो, तो तमें जो शो के धीमी धीमें लाल रक्त कणोनू शरीर माज जड़तानू स्तर तमें अनुभवो छो, ते घणू नीचे आवीजे शे, मन माजे जड़तानू स्तर तमें अनुभवो छो, ते घणू नीचे आवीजे शे तो मद आपनी सिस्टम पर अलग-अलग प्रकार्नी असर धरावे छे जो तेने काचू लेवाम आवे तो तेनी एक प्रकार्नी असर होई छे जो तेने ठंडा पाणी साथ लेवाम आवे तो तेनी बीजा प्रकार्नी असर होई छे जो तेने हुँफाडा पाणी साथे लेवा मां आवे तो तेनी अलग असर छे अहीं आपने तेने हुँफाडा पाणी साथे लेवा मांगिये छे केम के आपने सिस्टम ने खोलवा मांगिये छे जो तमें तेने उकड़ता पाणी मा नाखो तो मद नो किटलोक भाग जेरी थी जशे तो तमारे तेने क्यारे उकड़ता पाणी मा ना नाखो जुए अथवा तेने नही रांधू जुए जो ते अमुक तापमान पार करे तो मद जेरी बनी जाए शे तो तेने पीवा लायक तापमान माज नाखो जुए जो ए उकड़तू गरम होए तो तमें तेमा ना नाख शो जुओ कोई ना जीवन मा उंग एक जरूरियात नथी शरी ने जेनी जरूर छे ते छे आराम उंग बस आराम नू एक स्वरूप छे तमिल डाडू मा जो कोई कहे रेस्ट पन निकरांगा इटले ते उंग ही रहा शे जरूरी नथी तमें बैसी ने पन आराम करी शेको नई तमें उभा रही ने पन आराम करी शेको तमें दोड़ी रहा शो पशी जो तमें उभा रही जाओ तो शूंते आराम जेऊ नथी लागतू तमें उभा जो जो तमें बैसी जाओ तो शूंते आराम जेऊ नथी उत्पादन तेज गतिये चालतू रहे छे तेथी थोड़ा समाई पची तमें ताजगी अनुभवो छो किमके वपराश ओचो थे गयो छे मोड़भूत रिते तमें उर्जाना समी करणमू संचारन करी रहा छो जो तमें प्रवरुत्ती मां हो तो वपराश वधारे होए छे तमें जिटलू पण उत्पादन करी रहा हो ते पूर्टू नाथी होतू थोड़ा समाई पची तमें थाक अनुभवो छो किमके वपराश भारे रहे होतो जो तमें वपराश वचो करो अने उत्पादन मां वधारो करो तो थोड़ा समाई पची तमें उर्जान वित अनुभवो छो जिववानी आदर शरीत छे मारा जिवन मां कोई उंग न थी पर हमना ते शक्या न थी हजी शरीर मां थोड़ी जड़ता छे तो ते ओचा मां ओची उंग ले छे बाकीना समय मां ते आराम मां रहे छे जो तमें तेने आराम मां राखो तो ज्यां सुधी शरीर थाक ना अमुक स्तर पर आवे नहीं त्यां सुधी तेने उंग आवती न थी तो शरीर क्या रहे उंग न थी मागतूं पण चोकस पणे ते आराम मांगे शे जो तमने खबर नथी के अहीं आराम थी किवी रिते बैसवूं तो ते आरी ते आराम करवानों प्रयास करशे जो तमे अहीं संपूर्ण पणे आराम थी बैसी शको तो ते उंख्या वगर कला को सुधी बैसी रहे शे नहीं तर ते आँ एक जीरीते आराम करवानू जाणें चे जो तमे अत्यार आएहीं 200 तो एक सरण वस्तु तमे करी शको चो कहे तमें 200 तमें आवो वन आईहीं 200 बस तमें तमें तमरो द्यान तमारा माथानी उपरना भाग ती चिक नीचे तमारा अंगुठा सुधी फेरवो अने जुओ के शुँ बदू धीलू सरल विश्रानती मा आने आराम दायक स्थिती मा चे अत्वा तमें आम बेठा चो बस बैसो आने तमें जिटलू आराम मा लावी शको तेटलू लावो पदू तो तमारी जागरुक ताना सरे न थी जागरुक ता थी जिटलू तमें तेने आराम मा लावी शको तेटलू लाई आवो तमें अचानक तमें जोशो के जो तमें दस वागे अंगवा वाळाओ माना हशो अहीं बस आवी आराम दाये करिते एक कलाग बेसे आबाद तमें जोशो के तमारी उंग अड़ो कलाग पाचवर जती रेशे दस वागे तमने उंग नहीं आवे स्वाभा भी करिते तमें जागता हशो